नमस्कार दोस्तों, बोधायन इंस्टीट्यूट ऑफ मैथमेटिक्स में आपका स्वागत है। हम तीसरी वीडियो पे चले हैं नाइन्थ क्लास के लिए। नाइन्थ क्लास की जो 1.3 एक्सरसाइज है उसके पहले हम बेस करेंगे, उसके बाद हम उसके एक दो क्वेश्चन करेंगे। उसी प्रकार से जो नेक्स्ट आएगी वीडियो हमारी, उसमें हम आगे उन क्वेश्चनों को डिस्कस करेंगे जो रह जाएंगे। दोस्तों देखिए, जो हमारा चैप्टर है संख्या पद्धति, उसमें हम आगे पढ़ बढ़ते हुए वास्तविक संख्याओं के बारे में पढ़ेंगे। मैंने वास्तविक संख्याओं के बारे में बताया था कि आपको कि परिमेय और अपरिमेय का जो मेल होता है, जहां इकट्ठे हो जाएं तो वो क्या कहलाती है, वास्तविक संख्या कहलाती है। अब वास्तविक संख्याओं में दशमलव पर बात करते हैं, दशमलव प्रसार के ऊपर। दशमलव प्रसार में वास्तविक संख्याएं हमारे पास तीन तरह की होती हैं, पहले नंबर पर, दूसरे पर, तीसरे पर। पहले पर हमारे पास वो होती हैं जो शांत होती हैं, शांत वास्तविक संख्याएं। उसके बाद आती हैं जो अशांत हों और रिपीट यानी कि प्रसारित हो, बदल बदल कर फिर वही पैटर्न आ जाए, यानी कि प्रतिरूप के रूप में, पैटर्न के रूप में फिर से वही आए, प्रसार के बाद क्या हो जाए हमारे पास, बदल कर बिल्कुल वही आ जाए, यानी कि आवृत्ति आ जाए, आवृत्ति। और तीसरे पॉइंट पर हमारे पास क्या होंगी, वो जिनमें आवृत्ति ना आए। देखिए आसान तो होंगी और, और आवृत्ति भी नहीं होगी, अशांत और आवृत्ति के साथ आएंगे, आवृत्ति नहीं, यानी कि अशांत और आवृत्ति नहीं, जिनके अंदर आवृत्ति नहीं, जो बदल बदल कर आती रहे। यानी कि देखिए यहाँ पर क्या होगा, जैसे बिंदु दो आ जाता है, यानी कि जब हम प-, दस को पाँच से भाग करते हैं तो पचास से लगा लीजिए, वो क्या होगा, नहीं चलने के लिए पॉइंट, फिर ये सौ आ गया और पचास का दुगना क्या होगा, सौ होगा। ये हमारे पास इस तरह से एक आ जाता है, जैसे कि बदल के हम बार बार देखते हैं तीन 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 या फिर जीरो पॉइंट एक दो तीन एक दो तीन, यानी कि इनके ऊपर बार लग जाता है जो बार बार आए।
और बार उन्हीं के ऊपर लगेगा जो रिपीट होती है। जैसे कि यह चार पॉइंट पाँच छः सात छः सात, तो इसका मतलब चार पॉइंट पाँच छः और सात के ऊपर बार। और कुछ ऐसी होती हैं जिनके ऊपर बार नहीं लगता, यानी कि वो बदल बदल के आते हैं, जैसे जीरो पॉइंट एक जीरो एक डबल जीरो एक ट्रिपल जीरो एक, इस प्रकार से, या फिर जीरो एक दो एक दो तीन एक दो तीन चार एक दो तीन चार पाँच, कुछ इस तरह से, यानी कि बदल के। जैसे कि मैं मान लेता हूँ zero point eighty one eighty two eighty three eighty four, इस प्रकार से, यानी कि जो बदलती रही वो हमारे पास वास्तविक संख्याओं के तीन प्रकारों में आती है। अब पहले जो दो प्रकार हैं, ये पहले जो दो प्रकार हैं, यानी कि जिनमें शांत हो जाती है और अशांत और आवृत्ति के साथ आते हैं, वो हमारे पास परिमेय संख्याएं होती हैं, परिमेय संख्याएं संख्याएं। और जो हमारे पास ये वाली तीसरी कैटेगरी है, ये अपरिमेय होती है, अपरिमेय संख्याएं। ये हमारे पास क्या होंगी, अपरिमेय संख्या, और ये परिमेय संख्या है। अब बात आती है शांत, जो पी बाई क्यू, परिमेय क्या होता है, पी बाई क्यू की फॉर्म में, और क्यू क्या है हमारा नॉन जीरो, और पी क्यू क्या होना चाहिए हमारे पास, ये हमारे पास पूर्णांक होने चाहिए। अब भाग करेंगे कुछ ना कुछ तो हमारे पास शेषफल आएगा। इसमें शेषफल, यदि शेषफल शेषफल आ जाता है जीरो, किसी भी पॉइंट पर आगे भाग करते रहेंगे करते रहेंगे, जब हमारे पास शेषफल जीरो आ जाता है तब हम उस पी बाई क्यू के आंसर को शांत कहेंगे। क्या कहेंगे, शांत। यदि हमारे पास शेषफल कुछ चरणों के बाद, कुछ स्टेप्स के बाद करने के बाद हमारे पास रिपीट होना शुरू हो जाता है, यानी कि आवृत आना शुरू हो जाता है, यानी कि बद वही बार बार आना शुरू हो जाता है। मान लीजिए पहले कहीं एक आया है, दोबारा एक आ गया, फिर उसके बाद दो आया था तो उधर शेषफल दो आता है, तो वो आवृत्ति कहलाएंगी, आवृत्ति, और वो अशांत होंगी, यानी कि वो ऐसे ही चलती रहेंगी। तो ये हमारे पास दो तरह के होते हैं। अब कोई आपसे पूछ ले कि शांत और आवृत्ति अशांत वाले में क्या फ़र्क है, तो आप बताओगे शांत में हमारे पास शेषफल शून्य हो जाता है कहीं भी जाके, पॉइंट किसी भी पॉइंट पर जाके। और हमारे पास रिपीटिंग कब आता है, नॉन टर्मिनेटिंग रिक्यूरिंग, यानी कि वो जब हमारे पास कुछ स्टेप के बाद हमारे पास जो शेषफल है वो बार बार वही आने लग जाए या बदल के वही उसी सीक्वेंस में आ जाए जो एक पैटर्न के रूप में दोबारा आ जाए। ये हमारे पास इसका बेस था जो वास्तविक संख्याओं में तीन तरह का। अब हम एक्सरसाइज के कुछ क्वेश्चनों की तरफ बढ़ते हैं।
देखिए दोस्तों, अब हमारे पास परिमेय संख्याएं, जो परिमेय है उसकी एक दशमलव में डेफिनेशन ये बनती है, वो दशमलव प्रसार, वो दशमलव प्रसार जो शांत हो या हमारे पास अशांत आवृत्ति का हो, वो क्या कहलाता है? वो परिमेय संख्याएं कहलाती हैं। किसमें? दशमलव में। अब बात आती है कि हमारे पास कि अपरिमेय क्या होता है। अपरिमेय, अपरिमेय हमारे पास वो दशमलव प्रसार जो न तो शांत हो न और अनावासनी अनावृत्ति के साथ आए, यानी कि non terminating non recurring number, वो क्या कहलाएंगे? वो हमारे पास अपरिमेय संख्या कहलाएंगे। अभी क्वेश्चन में देखिए, जैसे कि रूट टू है हमारे पास one point four one four two one three five six इस प्रकार से, और जो पाई का वैल्यू मैंने पहले बताया three point one four one five nine two six five three five इस प्रकार से। ये क्या है? ये बदल, ये बदल बदल कर रहे हैं। ये क्या? तो ये क्या होंगी? एक अपरिमेय संख्या होंगी। देखिए अब अपरि परिमेय संख्या यानी कि पाई के बारे में कुछ हमारे पास बातें हैं जो हमें पता होनी चाहिए। जो पाई थी वो आर्किमिडीज ने, जो पहली बार आर्किमिडीज था उसने बताया था कि जो पाई का जो मान है वो होता है हमारे पास तीन पॉइंट एक चार जीरो आठ पाँच चार के बीच में, और किसके एक पॉइंट तीन पॉइंट एक चार दो आठ पाँच सात। जो कहता है पाई है, पाई का जो मान होगा वो इसके बीच में होगा। बट आर्यभट्ट ने, जो आर्यभट्ट भारतीय मैथमेटिशियन थे, चार सौ छिहत्तर से पाँच सौ पचास इस ईस्वी के अंदर जो आर्यभट्ट हुए हमारे, उन्होंने बताया था कि जो पाई का उन्होंने चार पॉइंटों तक मान बताया था कि जो पाई है वो तीन पॉइंट एक चार एक छः तक होता है। उसके बाद जो हमारे पास रामानुजन जी आए थे, उन्होंने मिलियन ट्रिलियन पॉइंटों तक इसके बारे में हमें बताया था कि पाई का ये मान होता है। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जो एक्सरसाइज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है, एक्सरसाइज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है, जो एक्सरसाइज है हमारी वन पॉइंट थ्री, इसमें जो हमारे पास क्या लिखना है कि जो हमारे पास बहुत सारी संख्याएं दे रखी हैं, ये परिमेय संख्याएं हैं, इनको हमें दशमलव के रूप में व्यक्त करना है, यानी कि भाग देना है। सीधी सी बात यही है कि भाग देकर उनको ये बताना है कौन सी शांत है कौन सी अशांत है, हमें यही निकाल के लेके आना है इसके अंदर। पहला पॉइंट, जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन है उसका पहला पॉइंट है छत्तीस भाग सौ, यानी कि इसको हमें इस तरह से भाग करना कि छत्तीस को सौ से भाग करना। देखिए छत्तीस सौ से छोटा है तो जीरो के साथ बिंदु लग जाएगा और एक जीरो यहाँ आ जाएगी। अब सौ को तीन से तीन सौ या साठ बचा, अब ऊपर से जीरो आ जाएगी और फिर ये छः पे चलेगा छः सौ, यानी कि जीरो आ गया हमारा शेषफल। शेषफल जीरो आया तो इसका मतलब ये क्या है, ये शांत है। शेषफल जीरो आते ही ये शांत है। इसी प्रकार से हमारे पास सेकंड पार्ट है, वो है एक को भाग देना है ग्यारह से, यानी कि एक को भाग देंगे, एक को बाहर ग्यारह, ये पहले पॉइंट लगेगा, फिर यहाँ जीरो आ जाएगी, फिर भी नहीं चलता तो यहाँ भी जीरो, यहाँ भी जीरो, फिर ग्यारह को नौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो निन्यानवे आ जाएगा। फिर हमारे पास क्या होगा, ये हमारे पास एक बचा, फिर ऊपर से जीरो, फिर छोटा है तो यहाँ जीरो, फिर यहाँ आ जाएगी, फिर यही निन्यानवे और फिर एक। वही सिस्टम रिप्लाई हो रहा है कि हमारे पास शेषफल क्या है, वही आ रहा है, एक आया जो कि यहाँ पहले आया था, यानी कि शेषफल क्या होगा, बदल चुका है, वही आ रहा है, थोड़े टाइम बाद वही रिपीट हो चुका है जो, यानी कि इसको मैं इस प्रकार से लिख सकता हूँ जीरो पॉइंट जीरो नौ जीरो नौ जीरो नौ, यानी कि इसको मैं इस प्रकार से जीरो पॉइंट जीरो नौ के ऊपर बार लगा सकता हूँ। ये हमारे इस प्रकार से आपने बाकी जो पार्ट्स हैं वो खुद करने हैं, इसके जितने भी हैं। एक इसमें ये तीसरे पार्ट में हमारे पास ये दे रखा है, ये मिश्रित भिन्न है, चार से एक बटे आठ, तो आपको इसको सिंप्लीफाई करना बत्तीस और एक तैंतीस, तैंतीस बाई आठ, फिर इसको आपको को सोल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा इस प्रकार से है, उसमें दिया गया है कि एक जो क्वेश्चन नंबर दो है वो कहता है एक बटे सात है जो उसका मान दे रखा है जीरो पॉइंट एक चार दो आठ पाँच सात, इसके ऊपर बार है। तो आपको लंबा भाग नहीं करना, यानी कि उसके किए बिना दो बाई सात, तीन बाई सात, चार बाई सात, पाँच बाई सात और छः बाई सात का आंसर निकालना है। इस क्वेश्चन को करने से पहले आपको थोड़ा सा बेस पता होना चाहिए कि जो भिन्नें होती हैं, जो भिन्न होती हैं, उन भिन्नों में मान लीजिए ये है वन की मल्टीप्लाई अगर फाइव बाई सिक्स से करता हूँ तो भिन्न में क्या होता है, ए बाई बी हो उसकी मल्टीप्लाई सी बाई डी से करते हैं, तो भिन्न में एक तरीका होता है ऊपर वाले की ऊपर वाले से, यानी कि ए की सी से और बी की डी से मल्टीप्लाई होती है, बी की डी से, यानी कि ऊपर की ऊपर के साथ, नीचे की नीचे के साथ। इसी प्रकार से मैं एक को मल्टीप्लाई करता हूँ पाँच बटे छः से, इसके नीचे एक लगा लूँगा तो ये पाँच बटे छः ही आएगा। इसी प्रकार अगर मुझे इसी को पाँच बाई दो से मल्टीप्लाई करना हो या पाँच बाई एक से करना हो, पाँच से ही करना है तो मैं इसको क्या करूँगा, ये ऊपर की ऊपर से पच्चीस और नीचे की नीचे से, इस मेथड का यूज होगा। हम इसका यूज करके इस क्वेश्चन को करेंगे। देखिए किस प्रकार से हमारे पास जो फर्स्ट पार्ट है वो दे रखा है इस प्रकार से कि एक बाई सात जो है, देखिए एक बाई सात है, उसका मान दे रखा है जीरो पॉइंट एक चार दो आठ पाँच सात। तो मैं इस दो को इस प्रकार से भी तो लिख सकता हूँ, दो मल्टीप्लाई एक बाई सात, क्योंकि वही आंसर आएगा जो बिन का, यानी कि इसको बंद रखूँ, ऊपर वाले के ऊपर के साथ, नीचे वाले की नीचे के साथ, यानी कि दो की मल्टीप्लाई। अब इसके मान दे रखा है हमारे पास जीरो पॉइंट एक चार दो आठ पाँच सात। अब इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, हमारे पास आंसर आएगा सात दूनी चौदह का चार, दस और एक ग्यारह, सोलह और एक सत्रह, हमारे पास चार और एक पाँच, आठ दो जीरो पॉइंट, यानी कि ये मान आ जाएगा हमारा इस प्रकार से, यानी कि मल्टीप्लाई ही करना दो से। इसी प्रकार से किसी और को भी करके देखो एक और, बाकी आपको करना है पाँच वाला कर देता हूँ, इसको पाँच को मैं इस प्रकार से लिखूंगा, पाँच मल्टीप्लाई एक बटे सात, यानी कि पाँच की मल्टीप्लाई किससे, जीरो पॉइंट एक चार दो आठ पाँच और सात के साथ। देखिए देख पाँच सत्ते पैंतीस पीछे से करेंगे, पाँच सत्ते पैंतीस, फिर हमारे पास तीन चला, पंजो पंजो पच्चीस और तीन अट्ठाईस, दो पाँच अट्ठे चालीस और दो बयालीस, चार हमारे पास जो शेष रहा हमारे पास पाँच दूनी दस और चार चौदह, एक बीस और एक इक्कीस, पाँच और दो सात, ये जीरो पॉइंट इस प्रकार से। ये बाकी पार्ट भी आपको इसी प्रकार से करने हैं। आशा करता हूँ कि ये पहले दो क्वेश्चन आपको अच्छी प्रकार से समझ में आ गए होंगे। तो इसी के लिए धन्यवाद दोस्तों।